अस्सलाम वालेकुम, Hadia's Kitchen में वेलकम कहते हैं। आज बनाएंगे fruit cocktail custard। इसकी रेसिपी बहुत आसान तरीके से आपको बताते हैं। सबसे पहले हमने लिया है दो किलो दूध और इसको हमने बॉईल करने के लिए रख दिया है। जैसे ही ये बॉईल होगा इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे चीनी। इतनी चीनी ऐड करनी है हमने इसमें कि दूध अच्छी तरह तेज़ मीठा हो जाए। थोड़ा सा आप चक्कर देख लें और एहतियात के साथ। इसके अलावा हमने एक पतीली में बॉईल करने के लिए रखा है सवैयाँ, मल्टी कलर सवैयाँ ली हैं हमने इसके लिए, ताकि कलरफुल आपको शेड नज़र आए custard के अंदर। इधर हमने custard के लिए थोड़ा ठंडा दूध लिया है और इसमें custard के हमने छः से सात चम्मच पाउडर ऐड किया है। custard के हिसाब से आप थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने वनीला फ्लेवर ऐड किया है क्योंकि हम सबको वनीला फ्लेवर बहुत पसंद है। अब इसको आपने अच्छी तरह इसमें मैश कर देना है, इसको मेल्ट कर देना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने। इसे फॉक की मदद से या स्पून की मदद से अच्छी तरह मिक्स कर लें, गुठलियाँ नहीं बननी चाहिए। अब बॉईल किए और चीनी मिले हुए दूध में हमने इस custard बनाए पेस्ट को आहिस्ता आहिस्ता करके शामिल करना है। एकदम से शामिल करने से दूध में गुठलियाँ बन जाएंगी और custard ख़राब हो जाएगा। इसे हमने आहिस्ता आहिस्ता करना है और चम्मच चलाते रहना है। इस तरह custard की तैयार हो जाएगी लेयर हमारे पास। और इस custard को शामिल तैयार करने के बाद अब हमने इसमें क्रीम ऐड की है। चूल्हा बंद कर दें एक दफ़ा और इसमें क्रीम शामिल करें। क्रीम को ऐड करने के बाद बीटर की मदद से क्रीम को अच्छी तरह इसमें मिक्स कर लें, क्योंकि ऐसे क्रीम मिक्स नहीं होगी बीटर के बग़ैर। आपने क्रीम मिक्स करने के बाद अब इसमें ऐड करना है पिस्ता कटा हुआ और सवैयाँ। जो सवैयाँ हमने बॉईल की थी पहले हमने सवैयाँ डाल दी हैं और इसको भी अच्छी तरह चम्मच चलाकर हम मिक्स कर लेंगे। इसका मिक्स करते देखें इसमें कलरफुल सवैयों की वजह से शेड बहुत अच्छा आ रहा है। अब हमने इसमें कटा हुआ पिस्ता शामिल करा है। ये सब आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक शामिल कर सकते हैं, जितना आपको पसंद हो। इसके बाद हमने इसमें पिस्ते के बाद कटे हुए बादाम शामिल करे हैं जो कि बारीक काटे हुए हैं। बिल्कुल इसी तरह custard तैयार होगा जैसे कि आप शादी ब्याह में खाते हैं, बहुत मज़ेदार।
इस custard में अब हमने शामिल करी है आधी प्याली के करीब किशमिश, साफ़ की हुई, तिनका निकाल दें उसका बिल्कुल। और इसके बाद हमने इसमें 400 ग्राम्स fruit cocktail tin pack शामिल किया है, जिसका जूस हमने अलहदा निकाल दिया है, सिर्फ fruit cocktail आपने इसमें शामिल करना है। और बहुत मज़ेदार लुक आ रही है, बहुत यमी लुक है, देखते जाएं। इसके बाद हमने एक बाउल में, बल्कि हमने दो जगह बाउल लिए हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा custard है, तो इसको हमने बारीक केक पीस की लेयर एक लगाई है। इसके ऊपर custard डालेंगे और जितना बड़ा बाउल है उसके साथ आप दरमियान में मज़ीद केक पीस स्लाइस रख सकते हैं। उस केक पीस स्लाइस के ऊपर दोबारा फिर से custard शामिल कर देंगे और इस तरह से सबसे ऊपर लेयर सिंपल रहेगी, जिसको हम बाद में जेली से गार्निश करेंगे, जो कि जेली हमने अलग बनाई हुई है, उस जेली के साथ बाद में गार्निश करेंगे। ये हमने एक लेयर के ऊपर custard की दोबारा से केक पीस सेट किए हैं और अब इसके ऊपर फिर से custard शामिल करेंगे। दोनों बाउल हमारे पास रेडी हो गए हैं। जेली से गार्निश करें, बहुत मज़ा आएगा, यमी लुक है, इंजॉय करें। शुक्रिया।